मेरा नाम है डॉक्तर महीपाल सिंग राठोड और आज इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे पानी पत की तीसरी जंग इस लड़ाई को भारत के इतिहास में एक बहुत मेजर टर्निंग पॉइंट माना जाता है तो ऐसा क्यूं है यह हम आज डिसकस करेंगे जानेंगे किसके बीच में यह लड़ाई हुई रीजन्स क्या थे क्यूं लड़ाई हुई और इसके दूरगामी परिणाम क्या थे अगर आप मुझसे सोशल मीडिया पर जुणना चाते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम या फेस्बुक पर फॉलो कर सकते हैं यहाँ पर आपको मेरे सभी लेक्चर्स की अपडेट्स मिल जाएंगी और PDF डाउनलोड आप कर सकते हैं इस टेलिग्राम चैनल से सबसे पहले Study IQ का Pen Drive course 2020 IES परीक्षा के लिए उपलब्ध है इस course की मदद से आप घर बैटकर IES एक्जाम की तयारी कर सकते हैं इसमें History, Quality जैसे सब्जेक्ट्स को मैंने पढ़ाया है तो अगर आप मुझसे इन सब्जेक्ट्स को completely पढ़ना चाते हैं तो आप इस course को अवेल कर सकते हैं हमारी website है studyiq.com वहाँ पर आपको जाला जानकारी मिल जाएगी तो अभी एक movie आने वाली है जिसका नाम है पानीपत इसी लड़ाई के उपर ये movie based है मैं recently इस movie का trailer देख रहा था और उसमें एक poster भी देखा मैंने जिस ने मेरा ध्यान अकर्शत किया इस line ने अब मुझे नहीं पता कि movie में क्या दिखाया गया है या जैसे Bollywood वाले दिखाते हैं उसको बहुत romanticize कर देते हैं या फिर हच से जादा glorify कर देते हैं कई चीजों को लेकिन इस line ने मेरा ध्यान खीचा कि the battle that changed history ये बहुत important है actually मैं पानीपत ने भारत के इतिहास की दिशा बदल दी क्यों और कैसे वो जानेंगे तो ये लड़ाई कब हुई थी? 14 जनवरी 1761 में इसे तीसरी पानीपत की जंग क्यों कहा जाता है? क्योंकि पहले ही दो battle of पानीपत हो चुकी थी ठीक है? दोनों पर वीडियोस बनाये हो हैं Study IQ चैनल पर उपलब्ध हैं तो ये पानीपत की जो जंग है उसी मैदान पर होने वाली तीसरी लड़ाई है मध्यकालीन भारत में तो इसलिए इसे 3rd battle of पानीपत कहा जाता है पानीपत है कस्बा है दिल्ली से लगबक 100 km उत्तर में तो ये लड़ाई हुई थी मेंली मराठा एंपायर और दूसरी तरफ अफगान किंग एहमद शा अबदाली के बीच में अबदाली को कुछ अन्य लोग भी सपोर्ट कर रहे थे उत्तर भारत के कुछ और किंग्नम से जो सपोर्ट कर रहे थे बट मेंली इट वस बिट्वीन मराठाज एंड एहमद शा अबदाली तो ये लड़ाई 18 सदी की सबसे बड़ी लड़ाई मानी जाती है इन फैक्ट वर्ल्ड वार्स जब तक नहीं हुए थे तब तक ये दुनिया की सबसे बड़ी बैटल थी जिसमें इतने हजारों लोग मारे गए हो एक दिन में आज भी इस लड़ाई को historians, war historians मानते हैं कि एक दिन में, एक single day में लड़ाई में जितने लोग मारे गए थे इसमें, उतने किसी और लड़ाई में नहीं मारे गए हैं, तो ये काफी बड़े scale की battle थी और इसके बहुत ही दूरगामी परिणाम भी थे तो पानीपत की इस जंग में एक तरफ था Maratha Power और Maratha Power को lead करते थे पेशवास Maratha's के de facto rulers, यानी पूरी तरह से उन्हें rule करने वाले, actual में rule करने वाले थे पेशवास हाला कि नाम के लिए छत्रपती होते थे, राजा titular head थे, वो जैसे आज president होते हैं लेकिन actual power भारत में सारी किसके पास होती है prime minister के पास, कुछ उसी तरह का setup आप समझ लीजिए तो पेशवास के पास completely power आ जाती है, हाथ में 1713 से और बालाजी विश्वनात और उनके बाद बाजी राओ first, Maratha Power को अपने चरम पर भूचा देते हैं especially बाजी राओ first, इन्होंने अपने 20 साल के कारेकाल में कई लड़ाईयां लड़ी और Maratha Power को महराश्टर के किवल इस एरिया से expand करते हुए लगबग पूरे उत्तर और केंदरे भारत में स्थापित कर दिया बाजी राओ के बाद उनके बेटे बालाजी बाजी बाजी राओ अबदाली कौन था, एमद शाह दुर्रानी भी इने कहा जाता है ये व्यक्ति एक आम सोलजर था नादिर्शा और परशया के आर्मी में एक आम सैनिक से इस व्यक्ति ने अपना करियर शुरू किया और दीरे दीरे अपने आपको इतना पारफुल बनाया है कि अबदाली का ही किंडम है उसके पहले अफगानिस्तान या तो परशया के अधीन रहा था या फिर मुगल एंपायर के अधीन रहा था या दोनों के बीच में बटा हुआ रहता था कई हजार सालों तक, कई सौ सालों तक लेकिन एहमद्शा अबदाली वो पहला व्यक्ति था जिसने modern day अफगानिस्तान की जो boundary है उससे मिलता जुलता अपना kingdom establish किया था और आज भी इनकी जो मजार है it is one of the most visited places in अफगानिस्तान कंधार में इनकी मजार है एहमद्शा बाबा इने कहते हैं लोग प्यार से महाँ पर तो 1748 और 1767 इन 20 सालों में एहमद्शा अबदाली ने भारत पर या उत्तर भारत पर, specially पंजाब रीजन पर आठ बार हमला किया इनी में से जो 5th वाला हमला था उसमें हुई थी Battle of Panipat तीसरी Panipat की जंग इस मैप में आप दुर्रानी Empire को देख सकते हैं तो इन्डस नदी के उत्तर में और आज का जो अफगानिस्तान का एरिया है वो पूरा दुर्रानी Empire के अधीन था और यहाँ पर आपको जो Peach Color में नज़र आएगा यह है Maratha Empire अब यहाँ पर Mughals आपको नज़र नहीं आएंगे क्योंकि Mughals का Power खत्म हो चुका था Mughals के वल नाम में शासक थे Actual Power सारी Marathas के पास थी Tax Collection की Security की तो यहाँ पर Right Up Till Indus नदी Maratha Power देखने को मिला था Atop के किले से शुरू होकर यहाँ दक्षिन में Almost Tamil Nadu तक Maratha दोज फहराता था 1760 में और एक और important player जो आपको पता होना चाहिए इस लड़ाई में वो है Kingdom of Awad यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा नवाब है शूजाउद दौला और last है रोहिलाज तो यह वाला इलाका जो है आज जो पश्चिमी उत्तरप्रदेश है मुरादाबाद, बरेली, दहरादूम के पास वाला एरिया वो सभी रोहिल खंड कहलाता है और रोहिला कौन थे? रोहिला अफगान थे ethnically diverse अफगान जो मुगल शासन के दौरान या फिर सल्तनत पीरड के दौरान अफगानिस्तान से धीरे-धीरे आकर यहाँ पर बसना शुरू हो गए थे और आर्मी में जॉब करते थे काफ़ी important positions भी थे तो रोहिलाज भी इस लड़ाई में एक important power है रोहिलाज और उनका लीडर नजीब उद्दौला तो रोहिलाज चीफ नजीब उद्दौला जो है इन्होंने ultimately पानीबत की लड़ाई में किसका साथ दिया था एहमच शाअबदाली का तो 1757 में अबदाली अपने चौथे campaign पर आया दिल्ली को फिर से में मराठाज ने दिल्ली को capture करके फिर से मुगल्स को दे दिया रोहिलाज को भी हराया गया क्योंकि रोहिलाज ने side change कर ली थी इस समय तक और मुगल्स की जगे वो अबदाली का साथ दे रहे थे और 58 और 59 में 1758-59 में मराठा पावर अफगानिस्तान बॉर्डर तक पहुच चुगा था फिर से अब December 1759 में अबदाली decide करता है कि मैं फिर से attack करूँगा क्योंकि उसका बेटा जो है तिमूर शादिरुरानी वो लाहर छोड़ के उसे भागना पड़ा था तो वो इससे नाराज हो गया उसमें का फिर से हमें पंजाब recapture करना पड़ेगा तो December 59 में दुर्रानी अपनी आर्मी लेकर अफगानिस्तान से खैबर पास से होते हुए फिर से पंजाब आता है और ये पांचवा attack है जब अबदाली के पंजाब में आने की खबर पहुँचती है पूना यानि पेश्वा के पास तो पेश्वा नाना साहिब ये दूसरा नाम था बालाजी बाजी राओ का नाना साहिब अपने कजिन यानि चचेरे भाई सदाशिव राओ को ये जिम्मेदारी देते हैं मराथा केंपेंग को लीड करिये और अपने खुद के 20 साल के बेटे विश्वास राओ को भी इस केंपेंग पेजा जाता है क्योंकि विश्वास राओ अगर अगले पेश्वा बनते हैं तो उन्हें आर्मी का बैटल का experience होना ज़रूरी है सदाशिव राओ भाओ कौन थे सदाशिव राओ भाओ जो है वो चीमा जी अप्पा के बेटे थे चीमा जी अप्पा is the brother of बाजी राओ पेश्वा कुल मिला कर इतना ध्यान रखिये कि ये पिछले पेश्वा बाजी राओ के भदीजे थे और इन्हें बनाया गया आर्मी कमांडर तो ये पेश्वा फैमिली का फैमिली ट्री है यहाँ पर आप देख सकते हैं बाला जी बाजी राओ नाना साहिब और उनके कजन सदाशिव राओ भाओ यहाँ पर कुछ पॉलिटिक्स ऐसी चली थी कि रगुनात राओ जो सबसे जादा एक्सपिरेंस थे पेश्वा के खुद के सगे भाई उन्हें क्यों नहीं बेजा गया जबकि यह जादा एक्सपिरेंस थे और इन्होंने ही 58-59 में नौर्थ वेस्ट जो एरियास है वो मराटास के लिए जीते थे तो इन्हें उस नौर्ध टरिटरी का एक्सपिरेंस भी था जबकि सदाशिव राओ भाउ को कभी नौर्थ में नहीं बेजा गया था इन्होंने अपनी लड़ाईयां सदन एरियास में ही लड़ी थी या तो मैसूर के खिलाफ या फिर डेकन में निजाम के खिलाफ तो रगुनात राओ ने मना कर दि थी और 10-12 साल का लड़ाई का एक्सपिरेंस डेफिनेटली था बट रगुनात राओ की तरह उन्हें नौर्धन एरियास का एक्सपिरेंस नहीं था और ऐसा मना जाता है कि रगुनात राओ पॉलिटिकली जादा समझदार थे डिप्लोमेसी में जादा अच्छे थे जबकि सदाशिव राओ भाव डिप्लोमेसी में इतने अच्छे नहीं थे इन्होंने किसी को साथ लेने से मना कर दिया डिप्लोमेसी में he was very poor तो मराठा आर्मीज निकलती हैं महाराष्टर से पूना से और नौर्थ जाती है जहां पर they are joined by other मराठा आर्मीज फ्रम बरोडा गायकवार्ट्स इंदौर होलकर्स ग्वालियर सिंध्यास और पहुचती है दिल्ली लगबग 1600 किलोमेटर दूर मराठा अपनी यूज्य टेर पास एक लाग regular आर्मी थी लेकिन इस आर्मी के साथ लाखों की संख्या में civilians भी थे civilians क्यों आ गए देखे जब इतनी बड़ी आर्मी उत्तर भारत जा रही थी तो कई लोगों ने ये सोचा कि चलो हम भी आर्मी की security में travel लेंगे इतना लंबी दूरी का सफर तैय करना उस सम मुचा था तो जब ये पूर्या मराठा आर्मी दिल्ली पहुंची तो उसमें लड़ाई लडने वाले तो एक लाग थे और पीछे तीन-चार लाख लोग थे जो civilians थे और ये civilians ये सोचकर आये थे कि हम उत्तर भारत के धाम में दर्शन कर लेंगे के लानाद, बदरिनाद, यमनोतरी, गंगोतरी, सभी जगे हम दर्शन कर लेंगे, तो एक pilgrimage की तरह से ये सभी आर्मी के साथ जुड़ गए थे, अब ये इन्होंने कभी नहीं सोचा था कि आर्मी हार सकती है, क्यूंकि एक पूरी generation ने पिछले 30-40 साल में कभी हार का मुह ही नहीं देखा था, मराठा आर्मी कंटिनूसली 30 साल से जीते जारी थी, तो पूरी generation ने कभी हार देखी नहीं थी, डिफीट ही नहीं देखी थी, तो ये बिल्कुल confident थे कि हम तो जीती जाएंगे, चाहे सामने कोई भी हो, तो ये आर्मी लगबग 1,00,000 की regular आर्मी थी और इसने आकर दिल्ली को फिर स अब यहाँ पर क्या होता है ना कि ये यमुना नदी बह रही है, तो अबदाली के आर्मी थी यमुना नदी के इस तरफ, ये वाला साइड हो जाएगा, कौन साइड, इस्टन, पूर्वी तरफ, और मराठा आर्मी जो है, वो थी पशिमी तरफ, यमुना नदी के, तो मराठ अब दिल्ली को capture कर चुके थे, तो उन्हें पानीपत जाने की क्या जरुरत आ पड़ी, देखिए दिल्ली को अल्रेडी अफगांस ने लूटा हुआ था, खजाने में कुछ नहीं बचा था, मराठास को सप्लाइस चाहिए थी, पैसा चाहिए था, आर्मी केंपेइन को आग कोशिश करेगा, तो मैं यहां से उसे block कर दूँगा, मराठा आर्मी यहां पर उसे block कर देगी, अब्दाली इस बीच कहा था, अब्दाली था इस तरफ, अब्दाली कहा था, यमुना के पश्यमी तरफ, वेस्टन साइड पर था, और उस वक्त मॉन्सून का सीजन था, अग नहीं कर सकता था, इसका जीता जाकता प्रमान ये था, कि पिछली बार जब उसने attack किया था, तो अवद के साथ लड़ाई लड़ी थी, लेकिन जब इस बार आया, तो अवद को अपना दोस्त बना लिया, शूजा उद दौला को ये बताया, कि मराठास आपके लिए भी threat है हैं, हमारे लिए भी threat हैं, तो क्यों ना इनको मिलकर हरा हैं, और इस दोस्ती को बनाने में बहुत बड़ा रोल था, नजीब उद दौला का, नजीब उद दौला रोहिल लास्क का एक आर्मी चीफ था, जो मुगल आर्मी में बहुत बड़ा जनरल था, लेकिन he had switched, 1757 में ही प्लस नजीब उद दौला के रोहिल ला और शूजा उद दौला फ्रॉम अवद, इन तीन की कम्माइन आर्मी अब आ गई थी मराठास के सामने, दूसरी और मराठास भी चाहते तो डिप्लोमसी का साहरा लेते हुए, दूसरे powers को अपने साथ ले सकते थे, उत्तर भारत में उस वक्त बड़े-बड़े powers थे, पंजाब के सिक, लेकिन इनकी तरफ कोई भी हाथ नहीं बढ़ाया गया डिप्लोमसी का, अगर चाहते तो इन्हें अपने साथ ले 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 थे, दूसरी तरफ जाट राजा सूरजमल, जो दिल्ली के आसपास का एरिया है, आगरा, दिल्ली बलबगड, इस एरिया में राजा सूरजमल का बहुत अच्छा कंट्रोल था, तो राजा सूरजमल से तो बात भी करने आया थे इनसे आगरा में, लेकिन सदाशिव राओने इन्हें मना कर दिया और कहा कि हम तो आपको भी हरा देंगे, या आपको भी हटा देंगे, हमें त साथी हेवी टैक्स था, साथी साथ, इंटर्फेरेंस था, इंटर्नल अफेर्स में, यानि की गद्धी पर कौन आगे अगला राजा बनेगा, इसमें भी मराठास डिसिजिजन्स लेते थे, तो ये उन्हें पसंद नहीं आ रहा था, और इसलिए जाट्स और राजपूर्स इस लड़ाई से दूर रहे, उन्होंने मराठास को आगे चल के अपना सपोर्ट नहीं दिया, अब मैं आता हूँ एक्चुल लड़ाई पर, तो मराठा आर्मी थी पानीपत में, और अबदाली के आर्मी थी यहाँ पर दूसरे किनारे पर, यमुना के दूसरे छोर पर, तो अब कोई written proof नहीं है, लेकिन ऐसा बताया जाता है stories में कि, अबदाली खुद नदी में कूद गया, अपने सैनिकों से पहले, क्योंकि सैनिकों ने मना कर दिया कि हम नदी में नहीं जाएंगे, क्रॉस नहीं करेंगे, पानी कम होने दो, अबदाली खुद पहले कूद गया न मराठास के बीच में थी, अबदाली की पूरी आर्मी, तो अब मराठा आर्मी पानी पत में घिर चुकी थी, एक तरफ ती यमुना नदी, उत्तर की और जा नहीं सकते, जो supply routes हैं, वो सारे south से block हो चुके हैं, अबदाली के आर्मी यहां से और यहां से घिर कर बैठी है, तो मराठा soldiers अपने आर्मी जेनरल से कहते हैं कि या तो आप हमें लडाई में मरने दो, या फिर हम भुकमरी से मर जाएंगे, तो ऐसे में 14 जनवरी मकर सकरांत का दिन डिसाइड किया जाता है, military leaders द्वारा, कि आज हम attack करेंगे, तो 14 जनवरी 1761 को मराठा सुबह सुबह, जैसे ह सूरज उकता है, एक surprise attack करते हैं अबदाली के आर्मी पर, और अफगांस नहीं अटैक एंटिसिपेट नहीं किया था, उन्हें नहीं लगा था कि इस तरह का attack होगा, तो दिन में 2 बजे तक मराठास काफी हावी थे, लेकिन अकसर जैसा लडाईों की कहानी में होता है, कि एक आती खाली नजर आया, तो मराठास सैनिकों को लगा कि सदाशिव राओ की डेथ हो गई है, तो कैम्प में अफरा फ्रीमपची और मराठास की ultimately हार होती है, लेकिन अगर military point of view से देखें, तो मराठास की जो artillery और cavalry है, वो कही न कहीं अफगान से कम तर थी, क्योंकि अफगान पर एक decisive victory होती है, एहमचा अबदाली की आर्मी की, लेकिन दोनों तरफ से बहुत ही भारी जानमाल का नुकसान हुआ था, in fact अबदाली भी इस लड़ाई के बाद भारत में जादा समय नहीं रहा, वो कुछी महीने में वापिस चला गया था, क्योंकि उसके भी 30,000 सैनिक य अदर मारा गया, चुन-चुन कर, जो छुपे हुए थे, घरों के अंदर, महिलाएं, बच्चे छुपे हुए थे, उनको तक मारा गया, कई महिलाओं ने आत्मत्या भी कर ली, और कई लोगों को स्लेव बनाकर, गुलाम बनाकर अफगानिस्तान भी ले जाये गया, इस तरह जो उन्होंने पिछले 30 सालों में किसी को भी नहीं छोड़ा था, जितने भी पावर्स हैं चाहे, वो मुगल्स हो, जाट्स हो, राजपूट्स हो, सबको अटैक करते थे, सबके खिलाफ बराबर टैक्सिस लगाय जाते थे, तो कोई भी उनसे इतना खुश नहीं था उत्तर जो बंदूके थी, मैंने आपको आडलरी गंस के बारे में बताया है, मौंटेड ओन कैमल्स, उन्होंने काफी लड़ाई का रुख बदल दिया, तो अब इस लड़ाई का पॉलिटिकल सिग्निफिकेंस क्या है, देखे, मराथा सुपरीमेसी उत्तर भारत में पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो गई, हाला कि मराथा पावर 1771 तक यानि 10 साल बाद फिर से पावर्फुल हो जाता है, लेकिन एक वो स्थिती नहीं हो पाई, जो पानिपत के पहले थी, और अल्टिमेटली इसके कारण मराथा कमजोरी का फाइदा 1775 में अंग्रे जोनों भी उठाया, और अंगलो मराथा वार्स शुरू हो जाता है, और तीन अंगलो मराथा वार्स के बाद मराथा पावर पूरी तरह से खत्म हो जाता है, 1818 आते आते, पानिपत की जंग में क्यूंकि बड़े बड़े आर्मी जनरल्स की डेथ हो गई थी, जैसे सदाशिव राओ और विश्वास राओ, तो उसके कारण जो रगुनात राओ थे, उनके अंबिशन बढ़ गए, उन्होंने सोचा मैं पेश्वा बनूँगा, तो उनी के कारण सेकेंड अंगलो मराथा वार शुरू होता है, रगुनात राओ के पेश्वा बनने के अंबिशन के कारण, लेकिन इस लड़ाई के हारने के कारण, ब्रिटिशर्स को एक सुनहरा अवसर मिल गया, अपने एंपायर को बढ़ाने का, तो इस लड़ाई में जिन्होंने हिस्सा नहीं लिया था, अल्टिमेटली उन्हें सबसे जादा फायदा हुआ, सिखों ने अपना एंपायर बना लिया, पंजाब में, आ एंपरर के पास कोई पावर नहीं थी, तो कुल मिला के इस उत्तर भारत के पावर वैक्यूम का सबसे बड़ा फायदा उठाया, इस्ट इंडिया कंपनी ने, तो शायद पानी पत की तीसरी जंग में अगर मराथास जीत जाते, तो आज भारत में ब्रिटिश हुकूमत नही होती, क्योंकि मराथास अगर इतने पावरफुल होते, तो ब्रिटिश उन पे कभी अटैक नहीं कर सकते थे, तो जहां 1765 में ब्रिटिश एंपायर कुछ इस तरह का नजर आता था, किवल बंगाल वाले एरिया में इनका रूल था, और यहां पर मराथास हारने के बावजू एक सिख एंपायर के बड़े पावर के पूरा भारत 1823 तक अंग्रेजों के हुकूमत में था, तो स्थिती 1765 और 1823 में फरक देखिए, कितना बड़ा फरक है, तो यह सिग्निफिकेंस था पानीपत की जंग का, थैंक यू बरी मच फॉर वाचिंग दिस, हैव अग्रेट डे नमसार